आज उन्होंने श्री राहुल गांधी जी के स्टाफ पर, पत्रकार मित्रों पर हमला किया ताकि आप नाराज होकर वापस चले जाएं। किसान, गरीब, मजदूर, SC, ST, OBC, वो झुकने वाले नहीं ना रुकने वाले हैं। श्रीमती सोनिया गांधी जी, congress अध्यक्षा जी, आज श्री राहुल गांधी और हजारों हजारों congress के लोगों के साथ कंधे से कंधा मिलाकर भारत जोड़ो यात्रा में शामिल हुई। श्रीमती सोनिया गांधी का बल, उनका विश्वास, त्याग और तपस्या की उनकी भावना, congress और देश के लिए उनका संकल्प, चिलचिलाती धूप में हजारों कार्यकर्ताओं को जिस प्रकार से उन्होंने जोश भर दिया और 10 किलोमीटर से लंबी यात्रा और शायद उससे भी बड़ी, जिस प्रकार से हजारों लोग एक हजूम में और जनून में चले, वो शायद नजारा अपने आप में अनूठा था और आप सब उसके चश्मदीद गवाह हैं। आजकल भारतीय जनता पार्टी बहुत बौखलाई है और आज की यात्रा से तो और ज्यादा बौखला गई। आज उन्होंने श्री राहुल गांधी जी के स्टाफ पर, पत्रकार मित्रों पर हमला किया ताकि आप नाराज होकर वापस चले जाएं। कभी वो पोस्टर फड़वाते हैं, कभी वो फर्जी इश्तहार दिलवाते हैं, कभी वो डीके शिवकुमार जी पर हर रोज एक नया झूठा मुकदमा दर्ज करवाते हैं, कभी वो फ्रस्ट्रेट होकर इश्तहार को खबर बनाकर छपवाते हैं और आज तो हद हो गई, अब पत्रकारों पर भी हमला करवाते हैं। पर वो जान लें, वो जान लें कि न श्री राहुल गांधी जी और न congress के लाखों करोड़ों कार्यकर्ता, सिविल सोसाइटी के साथी, किसान, गरीब, मजदूर, SC, ST, OBC, वो झुकने वाले नहीं ना रुकने वाले हैं। ना वो डीके शिवकुमार को रोक सकते जो केवल एक चिन्ह है, एक कार्यकर्ता है, ना वो किसी और कार्यकर्ता साथी को रोक सकते। और मुझे विश्वास है कि आपने भी भाजपा का घिनौना चेहरा आज देख लिया होगा। आज जिस विषय को लेकर हम सब आपके बीच में उपस्थित हैं, वो कर्नाटक प्रांत से जुड़ी एक विशेष बात है। हमारे अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के भाइयों के लिए, SC-ST के साथियों के लिए।
congress की सरकार में हमने नागमोहन दास कमीशन का गठन किया, जो हाईकोर्ट के एक रिटायर्ड जज हैं, बहुत जाने माने हैं और बहुत निष्पक्ष माने जाते हैं। क्योंकि हमारे SC-ST समाज के भाई बहन, उनकी ये मांग थी कि उनको संपूर्ण आरक्षण नहीं दिया जा रहा। प्रियांक खड़गे जी उस समय संबंधित विभाग के मंत्री थे। उस कमीशन ने हमारी सरकार जाने के बाद रिपोर्ट दी और उस नागमोहन दास कमीशन ने स्पष्ट शब्दों में कहा कि शेड्यूल्ड ट्राइब RESERVATION 3% से बढ़ाकर 7% कर दी जाए। आज भी हमारे एसटी समाज के लोग, संत महात्मा कई कई महीनों से धरने पर हैं, पर बोम्मई सरकार के कान पर जू नहीं रेंग रही। श्री सिद्धारमैया जी ने, हमारे विधायकों ने, हमारे साथियों ने बार-बार सदन के पटल पर यह मांग उठाई, पर कोई कुछ नहीं बोलता, क्योंकि भाजपा SC-ST विरोधी है। एससी समाज के हमारे लोगों के लिए उसी कमीशन ने रिकमेंडेशन दी कि उनका आरक्षण 15% से बढ़ाकर 17% कर दिया जाए। आज हम सबकी congress पार्टी एक स्वर से यह मांग करती है, बोम्मई जी ये कमेटी कमेटी खोलना खेलना बंद कीजिए। 2 साल 6 महीने के करीब से यह रिपोर्ट आपके पास पड़ी है, सवा दो ढाई साल में आपने ये रिपोर्ट लागू क्यों नहीं की? अब जब चुनाव आ गया, 4-5 महीने चुनाव दूर है, तो भारतीय जनता पार्टी को चुनावी खुजली शुरू हो गई है और वो अब मीटिंग मीटिंग खेल रहे हैं। हमारी मांग है सीधी, जस्टिस नागमोहन दास कमीशन रिपोर्ट हमारे SC-ST भाइयों के लिए लागू हो, एसटी RESERVATION 3% से 7% हो, SC RESERVATION 15% से 17% हो, असेंबली का सत्र बुलाकर इसे लागू करें और 15 दिन में मोदी जी इसे लागू करें, नहीं तो यह साबित हो जाएगा कि वो SC और ST के लोगों की आंख में धूल झोंकना चाहते हैं। मैं अब अन-, और राहुल जी आज किसानों से मिले, उसकी भी हम आपसे चर्चा करेंगे।